Hyderabad international school CBSE के साथ इंटरनेशनल एक्सीड सिलेबस जो आठ कंट्रीज में पढ़ाया जा रहा है। इंडिया के टॉप 25 एक्सीड स्कूल्स में से एक। मॉडर्न और Islamic education, five step activity based method, playway और एक्टिविटीज के जरिए तालीम दी जाती है। लड़कियों के लिए अलहदा फैसिलिटी, अब हैवी बैग्स उठाने की जरूरत नहीं। हर स्टूडेंट्स के लिए अलहदा locker facility, life skills education के जरिए पर्सनालिटी डेवलपमेंट, टीचर्स के लिए लेसन प्लान्स लाजमी।
Chief justice of India N V Ramana ने हफ्ते को मौजूदा अदलिया को दरपेश मसाइल की फहरिस्त देते हुए कहा कि मुल्क में कई मीडिया इदारे Kangaroo Courts ऐसे मसाइल पर चला रहे हैं जिन पर तजुर्बेकार जजों को भी फैसला करना मुश्किल है। रांची में National University of Study and Research in Law में एक तकरीब से खिताब करते हुए CJI ने कहा कि इंसाफ की फराहमी से मुताल्लिक़ मसाइल पर गलत मालूमात और एजेंडे पर मुबनी बहसें जमहूरियत की सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो रही है। मीडिया के ज़रिए प्रोपेगेंडा किए जाने वाले मुतअस्सिबाना ख़यालात अवाम को मुतासिर कर रहे हैं, जमहूरियत को कमज़ोर कर रहे हैं और निज़ाम को भी नुकसान पहुँचा रहे हैं। इस अमल में इंसाफ की फराहमी बुरी तरह मुतासिर होती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मीडिया अपनी जिम्मेदारियों से तजावुज़ करके जमहूरियत को पीछे की तरफ ले जा रहा है। प्रिंट मीडिया में अब भी कुछ हद तक एहतसाब है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का एहतसाब ज़ीरो है। इससे भी बदतर सोशल मीडिया है, CJI ने कहा। जजों पर फिजिकल अटैक में इजाफे के बारे में बात करते हुए CJI Ramana ने जोर देकर कहा कि जबकि सियासतदानों, पुलिस अफसरान और दीगर अवामी नुमाइंदों को अक्सर उनकी मुलाजिमत की हसासियत की वजह से रिटायरमेंट के बाद भी सिक्योरिटी फराहम की जाती है, सितम ज़रीफ़ी यह है कि जजों की मुद्दत में इसी तरह तौसी नहीं की जाती। CJI ने कहा, इन दिनों हम जजों पर फिजिकल अटैक की बढ़ती हुई तादाद का मुशाहिदा कर रहे हैं। जजों को इसी मुआशरे में रहना पड़ता है जिसमें लोगों को सज़ा दी गई है, बगैर किसी तहफ़्फ़ुज़ या हिफाजत की यकीन दहानी के, CJI ने कहा। पेश है A18 Telangana News से ये खुसूसी रिपोर्ट। मज़ीद ताज़ा तरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को यूट्यूब पर ज़रूर सब्सक्राइब करें।
Of late, we see the media running kangaroo courts. At times, on issues even experienced judges find it difficulty to decide. Ill-informed and agenda-driven debates on issues involving justice delivery are proving to be detrimental to the health of democracy. Biased views being propagated by media are affecting the people, weakening the democracy and harming the system. In this process, justice delivery gets adversely affected. By overstepping and breaching your responsibilities, you are taking our democracy two steps backward.
I think Chief Justice has made a remark during his address to talk about the life of a judges. And his comment can be understood in right perspective and, uh, can be discussed about it. I will not offer any comment at this point of time.